क्या आप मुझे बता सकते हैं बचपन से लेके अभी तक आपने कितने सारे दवाइयाँ खाई है? क्या आप मुझे बता सकते हैं अपने जीवन काल में कितनी बार डॉक्टर के पास गए हैं? आज हर एक माँ बाप का सपना है कि उनका बच्चा बड़ा होकर एक डॉक्टर बनेगा, परंतु क्यों? एक ऐसी बात जो सबके दिमाग में अवश्य है पर उसको कोई महत्व नहीं देता।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
आज भारत की लगभग 90% जनसंख्या किसी ना किसी प्रकार का दवाई लेती है, चाहे बच्चे हो या नौजवान या वृद्ध, हर किसी के घर में आपको अनेकों प्रकार की दवाइयां मिल जाएंगी। हर गली हर नुक्कड़ पे पान की दुकान की तरह आज एक डॉक्टर मिल जाएगा, दवाई की दुकान मिल जाएगी। ये सब इसीलिए क्योंकि आज मानव सभ्यता अपने सबसे निचले स्तर में पहुंच चुकी है। हर तरफ केवल बीमारी ही बीमारी। इसका सबसे मुख्य कारण है इस्लामिक एवं पश्चिमी सभ्यता। पुरातन भारत में योग एवं आयुर्वेद के कारण लोग अत्यंत स्वस्थ रहते थे। मांस मदिरा का सेवन कोई नहीं करता था। फल सब्जी अनाज अति उन्नत किस्म के होते थे। पीने का जल अति शुद्ध होता था। जैसे जैसे मुगल आए, ब्रिटिशर्स आए, अन्य पश्चिमी देश भारत में आए, भारत की अनमोल संस्कृति, नीति नियम, खाना पीना, रहने का ढंग सब कुछ बदल गया। फल स्वरूप हमारा स्वास्थ्य घटता गया, बुद्धि भ्रष्ट होती गई, समाज टूटता चला गया। आज भारत की 90% जनसंख्या केवल बीमार ही नहीं बल्कि सोचने की शक्ति भी खो चुकी है। चारों युगों के हिसाब से आज अभी इस कलयुग में मानव सभ्यता अपने सबसे निचले स्तर में पहुंच चुकी है। covid जैसी महामारी के समय कीट पतंगों की तरह मर रहे थे लोग। आधुनिक विज्ञान या मेडिकल साइंस के पास इसका कोई इलाज नहीं था। तब भारत में अनेकों लोग केवल योग, काढ़ा और कुछ अन्य आयुर्वेदिक नुस्खों के मदद से जीवित रहे, सुरक्षित रहे। हमारे पूर्वज मूर्ख नहीं थे, मूर्ख तो हम हैं जो आधुनिकता के झूठे चमक में अपने असल मूल्यों को भुला चुके हैं। हमेशा याद रखिएगा मित्रों, चाहे हम आसमान के ऊंचाइयों को छू ले, मिट्टी को कभी भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि हमारा जन्म उसी मिट्टी से हुआ है, मृत्यु के बाद उसी मिट्टी में वापस मिल जाना है। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।